जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey और आज की इस क्लास में हम Indian Air Force के द्वारा खरीदे जाने वाले नए drones के बारे में डिस्कस करेंगे। Indian Air Force अब 100 नए आपके drones अपने स्क्वाड्रन्स में शामिल करने वाला है। इन drones की स्पेसिफिकेशंस क्या रहेंगी, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कैसे बन सकते हैं और हमारे इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कौन से drones यूज किए जाते हैं, उनकी भी हम पूरी लिस्ट इस क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। और सबसे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अपने SSB Interview की प्रिपरेशन को करने के लिए आप सभी SSB aspirants SSBCrackExams के SSB Interview online course में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं, जहां पर आपको डेली लाइव क्लासेस के थ्रू हम वन ईयर का फुल एक्सेस अपने कोर्सेज में प्रोवाइड करते हैं। कोर्सेज के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि Indian Air Force ने अब 100 नए drones को प्रोक्योर करने का अपना डिसीजन ले लिया है और ये जो आपकी प्रोक्योरमेंट रहेगी उसको इंडियन वेंडर से ही हमारे Indian Air Force खरीदेगी, जिससे कि हम अपने आत्मनिर्भर भारत मेक इन इंडिया के इनिशिएटिव को और भी मजबूत कर पाए और Indian Air Force के जितने भी बेसिस हमारे पूरे भारत में हैं उनकी सिक्योरिटी हम बेहतर तरीके से कर सकें। आप सभी जानते हो कि हमारे Indian Air Force की टोटल सेवन कमांड्स हैं, जिसमें फाइव ऑपरेशन और आपकी टू अदर्स, जिसमें आपकी एक मेंटेनेंस और एक ट्रेनिंग कमांड आती है, जिससे कि हम अपने एयरफोर्स बेसिस को और भी सिक्योर कर सकें। अभी हमने कुछ महीने पहले देखा था कि Indian Air Force के नॉर्दर्न बेस में आपका एक अटैक हुआ था, जिससे कि हमारे Indian Air Force अब अपने आप को और भी स्ट्रेंथन करना चाहती इन drones डील के माध्यम से। इससे पहले Indian Air Force ने भारत की हैदराबाद बेस्ड कंपनी जिसका नाम जेन टेक्नोलॉजीज है, उससे 155 करोड़ रुपीस का एक एंटी drone systems की डिफेंस डील की हुई है, जिससे कि हम एंटी drone सिस्टम भी अपने Indian Air Force के स्क्वाड्रन्स में शामिल कर पाएं और उनको और भी सिक्योर कर सकें। और इसके अलावा अब ये नए 100 drones की डील होने ही वाली है, जहां पर हम अपने भारतीय वेंडर से, डोमेस्टिक कंपनी से इस डील को हम पूरा करेंगे। हम सभी जानते हैं कि जितने भी आपके मिनी Unmanned Aerial Systems होते हैं उनका सबसे ज्यादा इस्तेमाल surveillance, रिकॉनिसेंस, डिटेक्शन, आपके किसी भी एयरक्राफ्ट व्हीकल्स जिसमें आपका ड्रोन, यूएवी या फिर आपके हेलीकॉप्टर शामिल होते हैं, उसके लिए किया जाता है। और हम आसानी से डे एंड नाइट आपका सुपरविजन अपने Indian Air Force के बेसिस पर कर पाए, जिसमें आपके electro optical and thermal imager से ये सभी आपके सिस्टम लैस होते हैं, जो कि हमारे Indian Air Force के बेसिस और हमारे पूरे एयर डिफेंस को और भी शक्तिशाली किया करती है। Indian Air Force ने इससे भी पहले आपका 1.5 बिलियन रुपीस यानी कि 19.5 मिलियन यूएस डॉलर की एक इंडिजीनियस एंटी drone सिस्टम को लेकर डील की हुई है, जिसमें ये एंटी drone सिस्टम भारतीय वायुसेना में शामिल होंगे और इनको सबसे ज्यादा डिप्लॉयमेंट आपकी नॉर्दर्न इंडिया यानी कि आपके लद्दाख रीजन और पाकिस्तान से सटे आपके लाइन ऑफ कंट्रोल की तरफ इनको करवाई जाएगी, जिससे कि पाकिस्तान की तरफ से किसी भी तरीके की घुसपैठ या फिर आपकी आर्म्स की स्मगलिंग भारत के बॉर्डर पर ना की जा सके। अगर हम ड्रोन सिस्टम की इंपॉर्टेंस की बात करें तो सबसे ज्यादा इनकी इंपॉर्टेंस आपके surveillance करने में की जाती है, जिससे कि इन drones को जो कि आपके अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं उनको हम लॉन्ग रेंज मिशन पर भेजते हैं, जिससे कि हमारे किसी भी पर्सनल को कोई भी नुकसान नहीं झेलना पड़ता है और हम आसानी से दुश्मन की एक्टिविटी को ट्रैक कर पाते हैं। इससे पहले भारत जो है आपका 30 M Q R Q one जिसको प्रीडेटर drones कहते हैं, उसकी डील अमेरिका से हम कर रहे हैं, जहां पर भारत में 30 प्रीडेटर्स ड्रोन आएंगे। ये भी आपके जो drones रहेंगे उनकी कैपेसिटी, कैपेबिलिटी वीडियो और स्टिल इमेजेस को लेने में होती है और इस प्रकार के drones आपके मिसाइल फायर करने भी पूरे तरीके से सक्षम होते हैं। बाकी अगर हम बात करें तो जितने भी drones होते हैं वो real time information enemy positions की, चाहे किसी भी आपके वेदर टेरेन में हो, आसानी से हम दे सकते हैं, जिससे कि हम डेटा को कलेक्ट करके आसानी से अपना ऑपरेशन कर पाते हैं। जितने भी drones होते हैं वो आपके लीडार डिटेक्टर बेस्ड टेक्नोलॉजी पर चलते हैं, जिसमें आपका लेजर स्कैनर और जीपीएस पर आधारित आपके इनके सिस्टम कार्य करते हैं, जिसमें आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शामिल होता है और इसको दूर बैठे किसी भी आपकी ह्यूमन कंट्रोल मूवमेंट के द्वारा हम इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं और छोटे से छोटे ऑब्जेक्ट को भी इसमें हम डिटेक्ट करके उसको पहचान सकते हैं कि वो आपका मैन मेड ऑब्जेक्ट है या फिर आपका कोई आर्टिफिशियल ऑब्जेक्ट है। अब हम देखेंगे कि हमारे इंडियन आर्म फोर्सेस किस टाइप्स के आपके drones यूज करती हैं। तो सबसे पहला आपका आता है Heron first and Heron second. इन दोनों ही drones को इजराइल की कंपनी इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्री, जिसको हम आईएआई कहते हैं, उसके द्वारा डेवलप किया जाता है और इनको हमारे Indian Air Force में भी इंडक्ट किया गया है। दूसरे नंबर पे आपका आता है सर्चर। तो देखिए सर्चर भी आपके इजराइल की आईएआई कंपनी के द्वारा डेवलप किया जाता है। इसका पहला आपका डिप्लॉयड वर्जन 1992 में किया गया था और इसको भारत में इंडक्शन 2000 में किया गया था। इसका भी उपयोग भारतीय वायुसेना के द्वारा किया जाता है। अगला आपका सी गार्डियन है। तो सी गार्डियन आपका M Q nine Predator B का एक वेरिएंट है, जिसको अमेरिका की जर्नल एटॉमिक्स एरोनॉटिकल सिस्टम के द्वारा डिजाइन डेवलप किया जाता है और ये भी हमारे नेवी के द्वारा यूज की जाती है। इसका जो आपका अपग्रेडेड वेरिएंट है वो भी भारत में जल्द ही आपका आने वाला है। नेक्स्ट है आपका स्विच यूएवी। तो इसको भारत की ही नवी मुंबई बेस्ड कंपनी जिसका नाम आइडिया फॉर्ज है उसके द्वारा बनाया गया है और ये एक प्रकार का ऐसा ड्रोन है जो कि आपके vertical take off and landing के लिए जाना जाता है, जिससे कि हम इसको काफी ऊंचाई तक भेज सकते हैं, काफी हल्का होता है और ये अपने सीमा की निगरानी और दुश्मन की सेना के मूवमेंट के बारे में हमें जानकारी प्रोवाइड करता है। अगला है आपका क्वाडकॉप्टर। काफी बार आपने इसका नाम सुना भी होगा, देखा भी होगा। तो इसका डिजाइन और डेवलपमेंट डीआरडीओ और प्राइवेट फर्म्स के द्वारा किया जाता है। क्वाडकॉप्टर्स में आपके चारों तरफ आपके विंग्स लगे होते हैं, जिससे कि हम आपके मल्टीपल वैरायटीज वाले वर्क आसानी से कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल सबसे ज्यादा इंडियन आर्मी के द्वारा आपके वेस्टर्न नॉर्दर्न बॉर्डर में किया जाता है। नेक्स्ट आपका है आपका हार्पी एंड हैरूप। ये भी आपके UAVs हमने इजराइल से प्रोक्योर किया हुआ है और इसको हम कामिकेज drones के नाम से भी जानते हैं। सबसे बेहतरीन आपका यूएवी है, जिसमें Indian air force surveillance, रिकनेसेंस, आपका इमेजिंग और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल surveillance के द्वारा दुश्मन पर बारीक निगाह बनाए रखती है। तो ये थे आपके ड्रोन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियां, जहां पर आपने देखा कि Indian Air Force अब 100 नए drone सिस्टम खरीदेगी और वो भी भारतीय कंपनियों से। अपने SSB Interview की प्रिपरेशन को करने के लिए आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट SSBCrackExams के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में एनरोल हो सकते हैं, जहां पर आपको डे फर्स्ट से लेकर डे फिफ्थ तक की सभी प्रिपरेशन ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू कराई जाती हैं। ऐसे डिफेंस एस्पिरेंट जो कि हमारे इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में या फिर रिटन कोर्सेज में आना चाहते हैं, तो उनके लिए भी NDA, CDS, MNS, territorial army, AFCAT, CAPF जैसे तमाम कोर्स शामिल हैं। और आप इनरोल होने से पहले इस वॉरियर 10 कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे आपको मिलेगा। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।